ब्रेक के बाद स्वागत है आपका और अंतर्राष्ट्रीय खबरों की बात कर रहे हैं तो अमेरिका में 5 नवंबर को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में अब सिर्फ तीन हफ्ते रह गए हैं। दोनों उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस सभी तरह के मतदाताओं को लुभाने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। भारतीय अमेरिकी समुदाय की भूमिका इस चुनाव में काफी अहम मानी जा रही है। हमारे संवाददाता अमृतपाल सिंह ने भारतीय अमेरिकियों के एक वर्ग से बात की है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले साल जून में अमेरिकी संसद को जब संबोधित किया था तो उन्होंने उपराष्ट्रपति कमला हैरिस और उनकी भारतीय विरासत का जिक्र किया था।
There are millions here who have roots in India. Some of them sit proudly in this chamber. And there is one behind me who has made history. I am told that the samosa caucus is now the flavor of the house.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात हैरिस की ओर इशारा करते हुए कही, जिनकी मां भारत में पैदा हुई थी। हैरिस की विरासत इस बात का संकेत है कि अमेरिकी राजनीति में भारतीय अमेरिकी किस तरह की भूमिका निभा रहे हैं।
सोसाइटी में तो कोई डाउट नहीं है कि हमारी इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण रोल प्ले कर रही है। लास्ट फ्यू इयर्स में हमने ये देखा है कि पॉलिटिक्स पे भी काफ़ी इन्फ्लुएंस होना शुरू हो गया है।
वर्तमान में अमेरिकी कांग्रेस में लगभग पाँच भारतीय अमेरिकी हैं और राज्य विधानसभाओं में लगभग 40 भारतीय हैं। भारतीय अमेरिकी मतदाताओं की मतदान दर किसी भी एशियाई अमेरिकी समूह की तुलना में सबसे अधिक है, लेकिन भारतीय अमेरिकी किसी विशेष पार्टी को सामूहिक रूप से वोट नहीं देते हैं। किसी भी अन्य समूह की तरह उनकी अपनी प्राथमिकताएं हैं।
इंडियन अमेरिकन का इस देश में हर क्षेत्र में बहुत ही आ, आ, अच्छा योगदान रहा है। पॉलिटिक्स के क्षेत्र में आज इंडियन अमेरिकन जो है आ, वो मार्जिन ऑफ विक्ट्री बनेंगे इस election में।
पहले तो इतना ज़्यादा हमारे लोग इसमें रुचि नहीं रखते थे। अभी हम चाहते हैं कि पॉलिटिक्स में भी, राजनीति में भी हमारे लोग आगे आएँ।
अमेरिका में भारतीय अमेरिकी समुदाय एक उभरती हुई राजनीतिक ताकत है।
सिटीजन्स बन रहे हैं तो वो वोट देने के लिए जो है अब सक्षम हो गए हैं। उनको लगने लगा है कि उनकी लाइफस्टाइल पे, उनके अमेरिकन ड्रीम पे जो है खतरा हो सकता है। तो उनको लगता है कि ये बचाने का एक तरीका ये है कि हमारा इन्फ्लुएंस हो।
हालाँकि इंडियन अमेरिकन कम्युनिटी एक छोटा समूह है, इनके नंबर्स कम हैं, पर पॉलिटिकल एंगेजमेंट के लिहाज से, सिविक लीडरशिप के लिहाज से ये कम्युनिटी अमरीकी राजनीति में एक अहम भूमिका निभाती है। कैमरामैन संजय जैना के साथ Amritpal Singh, DD News, Stanford, California.